हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel international affairs in Hindi पर। और आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे Vivo की हेरफेर निकली बासठ हजार चार सौ छिहत्तर करोड़ की। दोस्तों, आप सबको इस बात का अंदाजा तो होगा कि इस वक्त भारत के टेक्नोलॉजी के सेक्टर में, जैसे कि मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर पार्ट्स, इस सेक्टर में चाइनीज कंपनी कितनी हाईली इन्वेस्टमेंट कर रही है। भारत में इस वक्त चाइनीज प्रोडक्ट बहुत ही ज्यादा पसंद किए जा रहे हैं और वो देख के ऐसा लगता है कि चाइनीज कंपनी काफी ज्यादा प्रॉफिट में है। मगर क्या आप जानते हैं कि हाल ही में चाइनीज कंपनी ने ये दर्शाया है कि वे बहुत लॉस में चल रहे हैं। आपको बता दें कि ये उनका एक तरीका है भारत की इकोनॉमी को ड्रेन करने का। आज की हमारी न्यूज इसी बात पर है। हाल ही में हमने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें हमने बताया था कि भारत की फाइनेंशियल फ्रॉड पर नजर रखने वाली एजेंसी एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने कई चाइनीज कंपनी, स्पेशली Vivo के अलग-अलग 40 लोकेशंस पर रेड की थी। आज हम उस वीडियो में बताए गए इन्वेस्टिगेशन को और इलेबोरेट करेंगे, क्योंकि हाल ही में एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने ये बताया है कि कैसे Vivo कंपनी भारत से टैक्स चुरा रही थी और काफी पैसा China ट्रांसफर कर रही थी। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट द्वारा की गई रेड में ये मालूम हुआ है कि Vivo कंपनी ने जो एक लाख पच्चीस करोड़ की सेल की है, उसमें से उसने चौसठ हजार करोड़ अब्रॉड ट्रांसफर कर दिए, जिसका कि 50% हिस्सा सीधा-सीधा China के पास गया है। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने बताया कि उन्होंने Vivo कंपनी के साथ-साथ उससे एसोसिएटेड अलग-अलग कंपनी पर, जैसे कि Grand Prospect International Communication Private Limited, Fungus Technology Private Limited, Bubugao Communication Private Limited और इसी तरीके के 23 अलग-अलग कंपनी पर एकदम कानूनी तौर से कार्रवाई करी। मगर कंपनी के कई एग्जीक्यूटिव और चाइनीज नेशनल ने ED के काम में लगातार रोक डालने की कोशिश कर रहे थे, बल्कि वे फाइनेंशियल फ्रॉड का डिजिटल एविडेंस तक मिटाने की कोशिश में थे, मगर एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने उनको पकड़ लिया। बता दें कि एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के इन्वेस्टिगेशन के दौरान पता चला है कि ये सारी कंपनियां खुद को ऑन पेपर इस तरीके से दिखाते हैं कि ये सब बेहद ही लॉस में चल रही हैं और इसी के चलते भारत सरकार को टैक्स देने से काफी बचते हैं और फिर इन्हीं बचाए हुए पैसों को दूसरे दूसरे देशों में ट्रांसफर कर देते हैं, जो कि एक तरीके का ब्लैक मनी हुआ और india के वेल्थ को ड्रॉन कर रहा है। आपको बता दें कि इन्हीं एविडेंस, इन्वेस्टिगेशन और इंटेरोगेशन के आधार पर एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने इन कंपनियों पर prevention of money laundering act के तहत कार्रवाई करी है और साथ ही साथ कंपनी के द्वारा इलीगल तौर से रखे हुए वेल्थ को सीज भी कर लिया है, जिसमें कि चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए के एसेट, तिहत्तर लाख रुपए कैश और 2 किलो का सोने का बार शामिल है। आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में हमें कमेंट्स में बताइए। तब तक के लिए like, share, subscribe and click the notification bell ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।